मंत्र तीन रूपों में देखने को मिलते हैं: vedic mantra, pauranik mantra तथा बीज मंत्र। वेदों में जो मंत्र मिलते हैं जिनके द्वारा देवों की उपासना की जाती है, वे vedic mantra हैं। पुराणों के ऐसे वचन जिनके द्वारा देवताओं की स्तुति की जाती है, वे भी प्रायः मंत्रों की संज्ञा में आते हैं। हमारे पूर्व आचार्यों ने, ऋषियों ने, मुनियों ने इन स्तुतियों को हजारों वर्षों तक इनका प्रयोग करके इनमें ऐसी दिव्य शक्तियां प्रकट की जिनसे कि ये जन सामान्य का कल्याण करने योग्य बने। अतः इन्हें मंत्र की संज्ञा दी गई है। बीज मंत्र ऐसे मंत्र हैं जिनमें कुछ वर्णों के द्वारा देवताओं की उपासना की जाती है। ये मंत्र बहुत बड़े नहीं होकर आकार में बहुत छोटे होते हैं। यहां तक कि कुछ बीज एक एक वर्ण के भी होती हैं। आकार में छोटे भले ही हों, लेकिन ये बीज मंत्र शक्तियों में बहुत बड़े होते हैं, शक्तियों से परिपूर्ण होते हैं। हमारे शास्त्रीय ग्रंथ कहते हैं, मंत्रो वै देवः, अर्थात मंत्र ही देवता है। जैसा कि हम जानते हैं, विभिन्न देवताओं में प्रायः सत्व, रज तथा तमोगुण, इनमें से विभिन्न गुणों की प्रधानता होती है। कुछ देवताओं में सत्व गुण की प्रधानता, कुछ देवताओं में रजोगुण प्रधान होता है और कुछ देवताओं में तमोगुण की प्रधानता होती है। इसी प्रकार मंत्रों को भी इन तीनों श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। कुछ मंत्र ऐसे हैं जिनमें सत्वगुण प्रधान होता है, कुछ मंत्र ऐसे हैं जिनमें रजोगुण प्रधान होता है और कुछ मंत्र ऐसे हैं जो कि तमोगुण प्रधान होते हैं। सतगुणी अथवा सत्वगुण प्रधान देवताओं की उपासना के लिए प्रायः सामान्यतया सत्वगुण प्रधान मंत्रों का मार्ग लिया जाता है।
रजोगुण प्रधान devtaon ki upasna के लिए सामान्यतया रजोगुण प्रधान मंत्रों को प्रयोग किया जाता है तथा तमोगुण प्रधान devtaon ki upasna के लिए प्रायः तमोगुण प्रधान मंत्रों का प्रयोग किया जाता है। nitye karm जैसे कि संध्योपासना, तर्पण, पापों का क्षय करने वाले कर्म इत्यादि ऐसे कर्म हैं जिनमें प्रायः सत्वगुण प्रधान मंत्रों का प्रयोग अधिक किया जाता है। विभिन्न सांसारिक मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए किए जाने वाले नैमित्तिक कर्म प्रायः रजोगुण प्रधान मंत्रों के द्वारा पूर्ण होते हैं तथा काम्य कर्म जिनमें कि मुख्यतया मारण, मोहन, उच्चाटन, विद्वेषण, स्तंभन इत्यादि हैं, ऐसे कर्मों में तमोगुण प्रधान मंत्रों का प्रयोग किया जाता है। जिस देवता की जैसी प्रकृति है उसी प्रकृति के मंत्रों का प्रयोग करने से अभीष्ट की प्राप्ति उचित समय में होती है तथा उचित विधि से किया गया कर्म अरिष्टों का निवारण करता है और लक्ष्य प्राप्ति में, ईश्वर की कृपा प्राप्ति में सहायक होता है। अतः mantron ki prakrati को जानकर, devtaon की प्रकृति को जानकर उसके अनुसार मंत्रों का निश्चय करना चाहिए और उद्देश्य को देखकर, जिस उद्देश्य से हम मंत्र साधना करने जा रहे हैं, इस उद्देश्य को जानकर मंत्रों का निश्चय करना चाहिए, जिससे कि उचित समय में सफलता प्राप्त हो सके। धन्यवाद।